तो दोस्तों स्वागत आपका एक और मैज़दार एपिसोड में आज हमारे साथ मौजूद है रितिका बजाज जी यह बाइप्रोफेशन एक आकाशिक रिकॉर्ड रीडर है अश्रोलॉजर है नूमेरोलॉजिस्ट है तो आज जो है हम बहुत सारी नई तरीके की बाते जाने को रखें तो सबसे बढ़े माले वैलकॉम है थामोघ को ब्रीफ कर दो कि आकाशिक रिकॉर्ड क्या होते हैं क्या भो सब सारे इंसानों के जनवरों के सबके होते है । दिसके गोगल यूट से पहले चले तो जब आपको किसी चीज की information चाहिए होती थी तो हम कहां जाते थे library books पढ़ते थे कुछ ऐसी चीज जो हमारी daily routine की नहीं है हमें नहीं पता हमें उसकी knowledge चाहिए हम library जाते थे books पढ़ते थे उसके बाद Google आ गया हमारे लिए बहुत easy हो गया कुछ समझ नहीं आ रहा है जानना है कुछ information चाहिए टाइप करो हटकट आगया आपके पास में तो अकाशिक record जो होते हैं वो आपके अपनी सोल की library है आपकी सोल की सारी information वहां पर सेवड है आपके records में that is akashic record बहुत ही simple है यह सब की है city के records होते हैं country के records होते हैं animals के records होते हैं पर animals की आप कैसे चलो इंसानों की तो फिर भी आप access कर सकते हो थोड़ा imagine करा जा सकते हैं पर dogs की नहीं कर सकते कर सकते हैं बट akashic records में ना terms conditions यह होती है कि सामने हमें permission चाहिए जैसे मुझे आपके records open करने है तो मैं आप मुझे दे भी रहोंगे तो मुझे समझ नहीं आएगा कि वो मुझे permission दे रहें तो आइकान तो फिर cities और countries की ऐसे आपने बोला cities और countries के record open होते हैं लेकिन परमिशन वाली बात है और नहीं करने चाहिए country और cities के record क्योंकि past इतना खराब होता है किसी भी city का country का देखो ना आ क्या हुआ था इतने लोगों की जाने गई थी आपस में भाई-भाई लड़ रहे हैं बड़ी माम एक यसी चीज नहीं है जो living thing कही होगा जैसे humans है animals है country में city में रहते तो living things ही है ना animals ही तो रहते है humans ही तो रहते हैं तो यह all over सब के records collectively किसी city के record किसी सब करो तो आप अगर बाया चांस किसी city का या country का देख नहीं है तो फिर क्या permission कि सरनी पड़ेगी भाही नहीं ले सकते हैं नहीं ले सकते हैं प्राइम मिनिस्टर से वह आपको कैसे पर्मिशन देगा कैसे हिला कर दे ने वह सामने प्रेजंट है ना अच्छा सामने प्रेजंट है सामने बैठेगा मेरे जिसे एक बार मेरे पास कोई आयत है उन्होंने मुझा कि मेरे बेटे के records हैं वह बेटा mentally retarded था तो वह बेटा आने सकता बट आप record open करके बता दो कि क्यों यह problem है इसके साथ में तो मैं नहीं कर सकती क्योंकि मुझे वह बेटा चाहिए और जब वह mentally retarded है वह condition में नहीं है permission देने के तो मैं बिलकुल यह against the ethics जाकर मैं यह काम तो करी नहीं सकती जो सामने है मैं उसके ही record open करूंगी with his or her consent तो आप off track जाके ethics को break कर सकते वैसे या करी नहीं सकते कर सकते हैं बट नहीं करना चाहिए मैं नहीं करती परसनली कर सकते हैं बट नो माम थोड़े आपके क्लाइंट के एक्जाम्पल से हम सुनना चाहतने कि आपके पास कुई आया हो आपने उसके अकाशिक रिकॉर्ड्स खोले हो उसके पेंडिंग करमास कुछ गलत हुए हो फिर इस जनम में आकर उसको हटाया हो या फिर ठीक करा फिर उसकी लाइफ में समस्य अगरा आपके जो मेरी तरफ से हो गया आपको यह जीज़ क्लियर हो गई कि इस वज़े से आप स्ट्क्ड़ों नाउट यूटी कि आपको वहां पर अपने लिए काम करना पड़ेगा कैसे काम करना पड़ेगा सबसे अच्छा काम है मैं जो बिलकुल मांती हूं 100% करता है कि कि आपके रिकॉर्ड ओपन हो गए मान लीजिए किसी ने किसी एक्जाम्पल से ही समझते हैं आपके पास कोई केस आयो आप बिना नाम लिए कुछ बता लिजिए उसकी हमने पास्ट लाइफ देखी जाकर तो उसने किसी का मुर्डर किया हो मान लीजिए सकिया अब उसका गिल अब इसे लोगों के साथ ने होता है कि जो डेथ फ्यूनरल होता है उसमें जाने में बहुत गबराता है तो अब वो मेरे पास आया मैंने उनके रिकॉर्ड ओपन करें रिकॉर्ड ओपन करके मुझे दिखा कि हां ये प्रॉब्लम है आप उस जगे जाकर आप वो ठीक तो न कहीं तो आप उसकी माफी मांगे और दो मॉमेंट आप माफी मांग लेंगे आपकी प्रॉब्लम वहीं खतम हो जाएगी तो माफी मांगने से हो जाता है या फिर मुझे कुछ एग्जाक्ट करने पड़ेंगे कि कि किसी का भला कर्म तो हमेशा अच्छे करने ही पड़ेते है तो पूरा खेली कर्म का है किसी का मुर्डर कर दिया बहुत बड़ी चीज है तो इसको कट करने के लिए परको कुछ स्पेसिफिक चीज करनी पड़ेगी ऐसा निया या सिर्फ माफी वांग कोई क्या कर लोग जिसका मुर्डर कर लिया वो इस जनम में आपको कहीं न कहीं तकराएगा जरूर अच्छा ऐसा होगा बिल्कुल 100% और ऐसा भी है कि वो बदला लेगा ऐसा भी हो सकते हैं ऐसा भी हो सकते हैं अगर उसने बदला ले लिए और हमें मार दिया बाइचांस उसने अपने उपर गलत करम चड़ा लिया अब आपके करम आप अच्छे करत मतलब एक ना पिरामिड है एक फॉर एक्जांपल एक पिरामिड है कि उसमें सबसे बेसिक क्या है आपका घर रोटी कपड़ा मकान वो फुल्फिल कर लिया अब उसके उपर चले आप अब हमें थोड़ ऐसा लेविशनेस चाहिए लाइफ में थोड़ा पैसा जादा चाहिए वहां हो गया अब हम शाधी करेंगे अब बच्चे करेंगे अब हमें लुटी चाहिए लाइफ में लग जुल गई अब स्ब मिल गया अब क्या जब यह पूरा पिरामिड़ आपने पूरा कर लिया तब आप चले स्पिरिच्वालिटी की तर तुम इतने spiritual enough हो कि अब तुम नहीं पैदा हो गए अब आपका जहां भी जनम होगा यह सारे जो करमाज आप जो बैगेज लेकर चलते आ रहे थे उससे तो आप free हो गए अब अगला जनम अच्छा ही होने वाला है बट वो spirituality आप इतने जल्दी नहीं मिल सकती आपको क्योंकि आपके वो जब पिरामिट जब तक पूरा नहीं होता फिलफिल नहीं होता तब तक आगे बढ़ी नहीं सकते हैं बैद जरूरी थोड़ी हर कोई पिरामिट के फॉरम में ही चले हैं क्योंकि ऐसा कहा जाता है जिसके बैड कर बापस गिरता है फिर वापस तो हर को ऐसे तोड़ी जा रहे हैं कोई जो बुरे करम करते हैं वो नीचे कोठी में भी तो आ जाते हैं आपने आपका जिए अभी पास्ट लाइफ छोड़ते हैं इस लाइफ में कोई एक बहुत नॉर्मल सा बंदा देखा आपने कि या बंदी देखी कि नॉर्मल सी लाइफ चलती चारी है इसकी अचानक jackpot लग गया, वो बंधा हाइप जाकर बैठ गया, बिजनेस है उसका, करोड़ पती है वो, ठीक है, तीन-चार साल चल गया ये, क्योंकि इस जनम में उसके कर्म अच्छे हैं, इस जनम के, प्रेजन्ट लाइफ के, चार साल, पाथ साल अच्छा सस्टेन के हैं, पर एक दम से नीचे गिरा, ठीक है, पता नहीं क्यों गिरा, आप रोल आपका आता है, आपके पास लाइफ करमास का, हिसाब तो आपको देना है, यही देना है, इसी जनम में देना है, धरती पर ही देना है, उपर कोई हिसाब नहीं होता है, उपर कोई जज करने बैठा ही आपको जो जज्जमेंट होना है वो यहीं होता है आकर तो वो कर्मा प्लेज ऑल्वेस अच्छा मैं जैसे एक इनसान है हम मतलब सपोज हम सब जानते हैं जैसे मूवीज में देखा हम देखते हम की गैंग्स्टर होता है जो विलेन होता है वो फुल एशो अराम आयाशी पैसा आफो वैसा पूरा राज करा और फिर वो मर गया जैसे भी मरा पुलिस से मरा क्राइम से मरा जैसे मरा जब तक जिया बहुत मजा लिया उसने तो अब फिर उसके साथ क्या होगा अगले case में फिर उसे rebirth में वह तो नीचे ही आएगा ना पिरामिड से मालब एक टाइम पर कारम अच्छे रखिए आप तो वह लेवल आपको मिलता जाएगा आप देखें मैं आपको एक्जाम्पल देती हूं अभी अनन्त अमबानी की शादी जो भी उसके प्री वेडिंग फंक्शन्स चल रहे थे वो अमबानी है ना अनन्त अमबानी ने इतने करोडों लोगों के सामने उनने मतलब जो वहाँ पर सारे सेलेब्रिटी और बड़े लोग थे उनके सब के सामने हाथ जोड़कर उस बच्चे ने बोला है कि हमारी तरफ से अगर कोई गलती हो गई है तो हमें माफ करिएगा तो कि उनमें वो ग्राटिटूड है उनने कर्म अच्छे रखे है वो जो बच्चा है अनन्त अमबानी आप उसको देखिए जो जानवरों के लिए उनने स्पेसिक्टिकली एलेफिंट्स के लिए कर रहा है तो वो कही ना कई कर्म इसलिए वो यहां पर इनका जन्म हुआ अमब लाइजके जलते यारई और आगे जलते रहेंगे थोड़ा अपने बारे बदाऊ कि आप कैसे जाते कर शटर में किखियाओ जैसे मैं आप से सभी आई तो कितिना टाक्राइम लगता है आपको रिकॉर्ड ।ो यहां और नहीं कारण सूब्रेशा क्रृंद्स कि प्रेर हैं थे को हमारे इंडियन प्रेयर नहीं है। ऑफने, पुराने युग में रिशी मुनी, वह आपको बैठे रहते हैं आप जाओ उनके पास में। आग बंद करके बैठे हैं, वो उन्हें नहीं पता आप कौन हो, क्या हो, वो आप पर हाथ रख देंगे, जब अच्छा यह तेरी परिशानी है, आज से खतम, तो वो क्या कर रहे हैं, वो आपके रिकॉर्ड ओपन कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, तब वो मेडिटेशन, डीप मे वो अट्राक्ट करें अपने, तो यह प्रेयर सारी इंग्लिश में हैं, तो वो प्रेयर करके फिर आप मतलब विजुलाइज करते हैं, कि आप एक बुक खोल रहे हो, या आपके सामने क्या आता है, नहीं, सबके साथ अलग-अलग होता है, हर प्रेक्टिशनर का अलग- प्रेयर कंप्लीट करने के बाद कई बार विजुल्स दिखते हैं, कई बार नोइंग आती है, कई बार मुझे लगता है, मतलब मुझे समझ आ रहे है कि मुझे आंसर देना है, मेरे सबकॉंचिस माइंड पर कोई बता रहे है, हिट कर रहा है बार बार, कि this is the answer, you have to give this answer to that, आपको पूरी उनकी लाइफ नहीं दिखती कि ये, जो प्रॉब्लम है, उससे रिलेटेड सॉल्यूशन उतना उतना पार्ट दिख जाएगा आपको, नहीं, रिकॉर्ड्स आर वेरी क्लियर एंड क्रिस्टल इस मामले में, जो आप सुनना चाहते हो, वो वही आपको बताए कई बार ऐसा भी होता है कि आप कोई प्रॉब्लम लेकर आए हो और उसके आपको आंसर नहीं मिल रहे हैं, क्योंकि आप उस आंसर को सुनने के लिए प्रिपेर ही नहीं हो, मेंटली, तो रिकॉर्ड्स आपको नहीं देंगे, रिकॉर्ड्स कौन लेके बैठा है, आपके मास सपोज अगर मैं आया मैं कहता हूँ आपको मैं मेरे हेल्थ इशू बहुत है, प्लीज आप देख के बताओ, तो क्या ऐसा हो सकता है कि मेरे को आंसर ही नहीं नहीं उस चीज का जैसे आप कह रहे हैं, तो रिकॉर्ड्स आपको आंसर नहीं देंगे, अगर आप तयार हो तो और यह कैसे पता चलेगा, तैयार है इंसानिया लिए, रिकॉर्ड्स बताएंगे ना, तो आपने, आपको आप बोल देते हो, कि आप रेडी नहीं हो इसके आंसर के, तो लोग आपको डाउट नहीं करते कि मैं आप तो स्कैम कर रहे हूँ, मैं तो जानने आया था, नहीं द कैसे कनफर्म होता है कि हाँ, आप सही कह रहे हो, मरलब जो आपने देखा, वो मेरी ही लाइफ है, और मेरी, कैसे, एक आपको एक्जाम्पल देती हूँ, एक रिकॉर्ड मैंने उपन किया था, तो याद नहीं रहता, थोड़ा बहुत मुझे कुछ याद है, रिकॉर्ड बं नहीं है, तो वो मेरे पास आए, कि आप एक बार ओपन करेंगा, ठीक है, ओपन करा तो बदा चला, उनका पास्ट लाइफ में कुछ उनकी वाइफ से कनेक्शन था, और वो ने कुछ ऐसा हुआ कि वो ने उठा रही है, वो उठने ही रहे, वो टाइम था तीन बजे का, वाइफ उठा दे तो वो नहीं उठता, लेकिन कुछ भी और हो जाए, वाइफ उठाए तो नहीं उठेगा, वैसे उठ जाएगा, तो फिर इसका solution, में एक बार रिकॉर्ड खुल गए, फिर वो सॉल्व होगी, बार रिकॉर्ड खुलेंगे तब जब आपकी प्रॉब्लम स कारण उनकी वाइफ के साथ कुछ ऐसा हुआ था, तो आपको माफी मांगनी पड़ेगी, मैं आप बैसे कितनी Live तक देख लेते हुजैसे एक इन्सान है आपके पास, तो कितने जनम तक देख ले तेखा हुआ मैंने अपनी लाइफ देखी है मेरायोग तक अच्छा मेरायोग मतलब आप उनसे कहीं न कहीं क viewed भी, माराजी से नहीं माराजी से कुमेरा जी से मेराजी में करेने कृषिन जी से कनेक्ट थी आपको विये कैसे पता कि वह मीरायोग चल रहा है हाँ पता है तो कैसे पता हो यह तो जाने जाने जाए? क्यूंकि वो पूरी सभा है जिसमें मीराजी गाना गा रही है भजन सुना रही है श्री कृष्ण को मैं वही प्रेजन हूँ मैंने क्या पहना है तो आप उन मेंसे जो सुन रहा है बैट जो गा रहे हैं साथ में साथ में गार रहा है कोरस टाइब तो मैं जब आप पास लाइफ या जब आपने आखाशिक रिकॉर्ट्स देखते हैं तो मतलब आपकी सोल वही रहती है आपका चेहरा और आपकी अपीरेंस भी रहती है नहीं नहीं चेंज हो साथ तो सोल भाई है, सोल वही चली आ रही है तभी तो रेकॉर्ड्स है सोल नहीं चेंज हो तो ड्रोन कैमरा की तरह होता है कि आप ट्रेवल करते हो कैसा क्या होता है कैसे बताओ मैं आपको इसे हम मुझे तो ऐसे लगएगा कहीं ना कहीं, stuck'd थी अपनी life में, तो मैं ने फिर अपने records open करे थे. और क्या-क्या, जणम और करम. करम तो मेरा, कर्म था ही मेरा, जिसके कारण वो curse था मेरे उपर, तो वो ही मैं अभी clear… आप बता सकते हो. यहाँ, मैं actually, मेरे पूरे खांदान में, मैं singer पैदा हुई थी by birth voice लेकर आई थी तो rhythm की और सब की knowledge मुझे by birth थी लेकिन सारे गामा में गई थी मैं और वहां से मैं eliminate हो गई जिद करके अपनी मर्जी से मर्जी से मतलब की मेरा गलाग हराब हो गया था और मुझे मना किया गया था कि इसके आगे मत गवाप अभी बाकी आगे वाले उसमें गा लेना बट मैं जिद पर उतराई नहीं मुझे गाना है अभी ही गाना है इस बता नहीं कल चांस मिले ना मिले तो गाया और eliminate हो गई वो म कि मैंने जिद की तो क्यों जिद की मुझे भी बता है कि मेरे इस वाइस के साथ में आगे नहीं जा सकती तो गाया क्यों तो वो एक दिमाग में मेरे उस एज में question बैठ गया उसका answer ढूंदे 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 मैं काशिक रिकॉर्ड में आई अक्चली और तब म अपने अपको surrender कर दिया था Shri Krishna में मेरे पास नहीं था तब मेरे पास ego था कि मैं गाती थी तो वो problem थी मेरे साथ में और तो आपका यहां से connection सीधा वहां तक दिखा आपको बीच में कुछ और नहीं एक बार में नहीं नहीं दिखा बहुत कुछ दिखा बहुत कुछ दिखा नहीं नहीं जरूरी नहीं नहीं भी दिखता है जब दिखाना होता है रिकॉड तभी दिखाएंगे मेरी मर्जी से नहीं दिखाते मुझे बट मेरे यह question उनसे बार-बार था कि यह ऐसा क्यों इसका अंसर इसका अंसर तो यह आंसर एक दिन निकल के आया यह बहुत ही रिसे किसी ने एक लाइफ में गलत काम नहीं करा वहाँ इतना मेजर की तो फिर आपको मुल्टीपल लाइफ एक बार में दिख जाती है और इस क्लाइंट है दिख सकती है अच्छा कई बार अच्छे भी कर्म होते हैं कई बार रिकॉर्ड बे कुछ बुरा नहीं होता कई बार वह तो मैं अतलब किसी के नहीं कर सकती थोड़े परस्नल हो जाते है बट वहीं जो हम कर्मों की बात करते है ना इस जनम में क्या में करम अच्छे रखने है तो वह जिसके रिकॉर्ड देखे थे वो लेडी थी तो वह उसके कर्म ओल्रेड़ी वैसे कई जनमों से वैसे ही कर अर फिरो को ब्राब्लम नहीं 일े उसको एक आशिक रीकॉर्ड क्या है बस पूलत जाना था कि होते है तो मैं उसके रिकॉर्ड्ड ओपन करके मैं रो रही थी मैं उटके गले लगाया मैंने का तुम क्या हो बतलब तुम ना चाहिए वाली बात है कि कुछ कुछ गलत नहीं है सब अच्छा है बहुत प्यारा है ऐसे भी आते हैं लोग की अपने पार्टनर के लिए ये मेरी पिछली जनम से मेरे साथ तो नहीं है जैसे ऐसा होता है कि जो इसका current husband वह पास्ट लाइफ वाला है हाँ जी अच्छा जरूरी नहीं है कि वह husband wife past life में भी husband wife होंगे वह भाई बैन भी हो सकते हैं वह किसी और की wife और किसी और का husband भी हो सकते हैं लेकिन वह आपस में कोई connection होगा मलब जानते हैं एक दूसरे को तब ही इस जनम में साथ तो अकसर ऐसा होता है कि आपके वास क्लाइंट आते हैं अगर किसी का by chance partners में divorce होने वाला है कुछ होने वाला है तो फिर आपके पास आरे हैं sort out करवाने के लिए पिछले जनम में कुछ गलत तो नहीं कर दिया था तो इस case में आप करा देते हो हाँ divorce case तो मैंने अभी तक तो इसा मतलब यह बहुत hypothetical situation है बट मैं पूछना यह चाह रहा था कि जैसे कि आपको आपके husband के खोलने पर ओंसेंट नहीं दे रहे आप गुस्सा हो गए तो नहीं तो और option यह ना husband को देना ही होता है और अगर प्रैक्टिशन हस्बन तो वाइफ की ओपर चलेंगे कि देना की जब रिष्टा विष्टा है तब उससे पहले करें या पहले बाद में आप तो decision ले सकते था कि बंदा कैसा रहा है और मुझे पता था कि कैसा रहा है और मुझे पता था मेरी शादिन से होनी है अच्छा आपका भी past life connection है चा देखा आपने मैं मेरे husband को जानती हूं जब मैं 10th class में थी तो वो मेरे senior थे और तब हमारी friendship थी normal friendship थी फिर हमारी कई साल बात नहीं हुई लेकिन मुझे बता था मेरे शादी इस आदमी से होनी है उस ताइम तो आप practice भी नहीं करते थी लेकिन मुझे पता था कि हो नहीं ती मेरी आप पसंद करते थे हाँ दोनों तरफ से वह भी पसंद करते थी बट हमने यह accept नहीं किया था ना एक दूसरे के सामने ना किसी और के सामने हम वह थे भी नहीं मैं जबलपूर शहर की हूं और वो डेली में थे तो जानते थे मतलब एक तोड़ा टाइम साथ में रहे फिर वो डेली शिफ्ट हो गए और उसके बाद ह कई तेरा साल आप माने तेरा पंदरा साल पर मन में पता था आपको कि उस बंद दिल्ली में बैठेवे बंदे से मेरी शादी होगी फिर दुबारा कानेक्ट कैसे हुए दुबारा कानेक्ट भी वो फेस्बुक के थू अच्छा यह सोशल मीड़ा ने वह लो यह काम बना है अच्छा यह मैंने रिकॉर्ड ओपन करें तब सीखा जब मैंने मेरी शादी के कुछ साल पहले उसके बाद में मैंने यह चेक भी कर लिया था कि मेरी जो नोइंग है यह ठीक है कि नहीं तो मेरी नोइंग बिल्कुल ठीक थी तो मेरी शादी उनी से उनी तो आप पास लाइ इस जनम के भी कर्मा देख सकते हो आप जैसे कुछ बूल गया है भूल जाते है वह याद नहीं हमने कुछ गलत किया इस जनम में भी तो वह नहीं खुल सकते हैं अच्छा एक बात बताईए आप सब के दिमाग में कभी ना कभी को यह किसी चीज को देखकर आता होगा कि यह यह ऐसा पहले तो कभी हुआ यह जाबू टाइप कभी कुछ देखा रिलेटिट है ना तो वह क्यों आती यह नोई आपकी आपके पास लाइफ के खारे पर ऐसे सेम सो फेर यह आता है तो उस जमाने में ऐसे सेम सो क्या बत उस जमाने में आप राजा महरा राजा होगे अग यह वह मुझा ऐसा लगा पैरलेल वर्ड जादा है वह की नए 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 आप जिन से इस तरही के से कनेक्ट कर पारे ना जिस भी गेस्ट के साथ में उनका आपके साथ कार्मिक रिलेशन पका है पास्ट लाइफ मैं हमारा भी होगा आपस में जो आज हम बैठ पास्ट लाइफ में कुछ दिखे हमारे साथ तो बताना जरूर कि मैं यह थी आप यह थे ठीक है पास्ट लाइफ बट हम प्रेजन लाइफ के करमा पर फोकस करें पास्ट लाइफ अपने आप के और हो जाएगे और आगे के लिए हम अपने आप अच्छा वे बना लेंगे जाने के लिए एक बात बताओ जैसे कुछ ऐसे तीर्थ तहान है या कुछ ऐसी जगाएं जहां कहते हैं आपने दर्शन कर लिए तो आपके सारे पिछले करम खतम हो जाते हैं या कभी-कभी ऐसा कहते हैं कि अगर आप एक अच्छे गुरू के अंडर आ जाओ तो वह आपके सारे बैड करमा सब सब जीरो कर देते हैं तो क्या यह आकाशिक रिकॉर्ड में भी दिखता है कि आपके करम कभी जीरो भी होते हैं जाए जाए पाइसा को फट नहीं सकते बीच में से कि आप कोई तीर स्थान गए दो चार पेज गाया है तो करना ही पड़ेगा भाई भूगत नहीं पड़ेगा आपकी रीच में ही नहीं न वो पेज आप उन्हें देखी नहीं सकते पकाड़ी नहीं सकते क्योंकि वो ऐसा कुछ फिजिकल कॉपी रजिस्टर तो कर स जिनके हम दर्शन कर रहे हैं या कोई सुप्रीम पावर तो कर सकते हैं आपको कोई प्रॉब्लम है लाइस नहीं है इसके पेले करमा बढ़िया होंगे इसको अम ऐसा नहीं है प्रॉब्लम नहीं है पर वह उस पर जादा ध्यान नहीं देते हैं वैसे देखा जाए तो तो की लाइफ में होती है लेकिन आपके में वो जब हम ध्यान तभी देते हैं जब थोड़ी बहुत से थोड़ी जादा हो जाती उतनी जादा नहीं होगी क्योंकि अभी मुझे आपने बताया था कि आप मंदिर मतलब आप मानते हैं इश्वर मानते तो आप अपने कर्म ठीक र होते हैं तो यह दोनों चीजे आला गला होती है मंदिर जाना अपका कर्म है लेकिन मंदिर जाकर बोले बगवान मेरा तो ठीक है जो रहा है इस बाजुवाली को फेल करा देना इस बार एक्जाम में आपके कर्म आपके इंटेंशिंस कराब हो गए वहां पे तो वह गड़ फिर भी गलत चल रहा है साब अच्छा मैं एक चीज और बताओ कि बहुत सारे लोग हैं जो स्मोक करते हैं ड्रिंक करते हैं ठीक है अपने साथ कर रहे हैं उनके दूसरों के लिए इंटेंशन बुरा नहीं वह दूसरों के साथ बुरा नहीं कर रहे बट सपोज कई तीरत प पिली पाटी पर अपने साथ कुछ बुरा नहीं कर रहा अपने शेरीर के साथ दो अपने बेकार कर 방법 कर दिया तो आप ने क्या करोड़ लोग हैं यह सिर्फ हम इंडिया की बात करें इंडिया की पता है इस पूरे अर्थ पे कितने लोग हैं युनिवर्स में भी और लोग हैं जिनके बारे में मैं पता नहीं है जो बॉडी जैज एनर्जी जैना आप उपर जाओगे तो कि भगवान आपसे पूचे अच् सिग्रेट और दारू आपकी अपनी हेल्थ खराब कर रही है तो आपको अपने लिए वो ठीक करना है मलब वो हमारे बैड कर्मा में नहीं आएगा कि हमें उसका हिसाब चुकाना पड़ेगा या कुछ भी यह समय है अपने साथ बुरा कर रहे हो आपके बैड हेल्थ में जब तक अपने तक है तो ठीक तब तक है अपने नहीं कुछ अभी क्लाइंत के ऐग्जामबल से नहीं बदाया आपके वास कैसे क्लाइं साथमेंति कार्मिक मतलब एक अकाशी कि रिकृडिक रिकॉर्ड़ हार इसे कुछ आसा केस्षब और नाम मत बताऊ कुई आसा केज ज कैस्स था कि किकी का पास्ट लाज उपन करें तहीं और उसको आग से डर लगता था जो आई ठी इस में नहीं 사py सपने में भी ऐसा कुछ देखा है कि आग से रिलेटेट कुछ देखा मैंने ऐपन कि तो ही उपन किया तो वह फायर मैंने अपने क्राइंट थी उन्होंने मुझे अठाया कि आपको क्या हुआ पहले आप ठीक हो फिर मैंने उठा रिकॉर्ड पहले क्लोस किये और मैं थोड़ा थंडे पानी से नहां के लिटरली जल रही थी बस वह आग फिजिकली दिख नहीं रही है बट मैं फील कर पा रही थी तिनी कैसे हुआ जब आपने सेकेंड टाइम खोला तो ठीक तो क्या पता चला क्यों क्यों डर्ती थी ओ आग से वो उनका कुछ पास्ट लाइफ जलाज या नए ने उनके साथ कुछ हुआ तो माम जब आपने सेकेंड टाइम उपन गर तब आपको कुछ आप पे नहीं आया तब मैं अपने सारी जो प्रोटेक्शन्स लेने थे वह पहने बहुत लिया नहीं क्योंकि वो मेरी फ्रेंड थी तो जनरली हम जब लेते हैं तो मापने उपको ग्राउंड करके और प्रोटेक्शन के साथ में रिकॉर्ड उपन करते क्यों कि कुछ भी आ सकता है वं पर जिसे कई तो नहीं लिया थे उसके एफेक्ट से तो वह प्रोटेक्शन लेने के लिए भी कुछ चैंट्स होते हैं जो आपको करने पड़ते हैं एक टॉर्मिलीन होता है तो वह जनरली हम लेकर रहते हैं उसकी भी प्रोटेक्शन की भी अपनी एक प्रेयर होती है तो हम बोलता है जैसे देवदूत मैंने बताया थे उनको हमें कॉल करना होता है कि यू हैव तू सिट विद अस तो मेरे साथ तो जनरली है अगर मैं इसके अकाशिक रिकॉर्ड ओपन कर रही हूं या मैं कंसल्टेशन ले रही हूं नियूम्रो या एस्ट्रू का तो मैं पहले करके स्री कृष्ण को ही बोल दियूंगे साथ में रहना है आपको बस तो जब वह साथ है तो सब ठीक है तो कभी जैसे आप श्रचन जी को बुलाते हो कभी उन्होंने आपको बोला कि तूम मतलो केस आप कई बार आपको पता होता है कि आपको इनका नहीं लेना है इनके रि जिसमें कुछ negative energy involved होती है, कुछ और major power involved होती है क्योंकि open ही नहीं कर पाते है, मुझे ऐसे message मिले हैं दो बार तो मैंने तो open नहीं करे, जब किये नहीं तो मुझे पता नहीं है बट हो सकता है कि उसमें कुछ ऐसा होगा, जो मैं न जहेल पाऊं न डील कर पाऊं तो इसलिए मेरे master's मुझे बोल रहे है कि don't go for that, मज जाओ अच्छा, तो आप नहीं जाते हैं, clear no तो यह आप case लेने से पहले ही पूछ लेते हैं बिल्कुल अच्छा और हम इसमें master's कौन होते हैं, जैसे आपने master's बोला नहीं असा कुछ नहिं है, सब के master's एक बात बताहूं मैं आपको हम सब के master's हैं अच्छा सब के master's हैं जो हमारे साथ में, हमारे अच्छे बुरे में हम को देखते हैं, रोकते हैं, सब करते हैं universe कोम बोलते हैं कि यह जो बोलेंगे वो हमको बैक देती है, इसलिए ही बोलते हैं, क्योंकि वो Masters हैं, जो हमारा message convey करते हैं, और वहां से हमारे पास में वो चीजे लेकर आते हैं, हमारे Masters हमारे ancestors हैं, और कोई और हैं, बिल्कुल मेडियम शिप नहीं करते हैं, मेडियम शिप नहीं करते हैं, आप सिर्फ रिकॉर्ड देखके बता देते हैं, क्योंकि क्लाइंट आपके पास आता है, तो आप कैसी रेमेडीज देते हैं, या फिर में रेमेडीज मंत्रों पर बिलीव करते हूं, कि जितने पावरफुल मंत्रा हैं, उतने पावरफुल और कोई चीज नहीं है, बहुत पावरफुल है, तो ओन हुपाइय की, जैसे की किसी को खाना, खh offenses नहीं करते हैं आफ किसी का मैंने बोला था कि आप अच्छे घर के दादा जी ज़िए उन पर जरूरत होगी आप तो आदमी आप और ऐसे काम ही कियो कर रहे हो जिसमें आप ही चार बाते सुनकर आजो तो मैं कुछ जेनरल भी रेमेडी मंतरा होते हैं जो आप आदियंस को बता सकते हो तो कुछ है आप बता दो क्योंकि हर को ही चाहता है मला प्रोस्पेरिटी घर में बनी रिलेशनशिप सही रहें लोगों के रिलेशनशिप आप आपस में समन जस्ट बिठा के रखेंगे बढ़ियां रहेंगे कोई दिक्कत नहीं है बैट मैं आपको बताती हूं देखिए जो मैंने अभी तक मुझे मेरे बेटे ने चीज तिखाई मेरे बेटे से आप मिले हैं वो जब तीन साल का था तो हमारा 11th फ्लोर पे फ्लाट है और वो बालकनी में खड़े होकर अपना नाम बोल रहा था और जो इको होता है तो उसका नाम उसने बापस सुना और उसने मुझे आके बोला ममा, you have seen God is giving my name back तो वो चीज मुझे हिट हो गई कि वो इतना छोटा यह question है तो आप लेने के लिए ready नहीं हो आप जैसे ओम जो है ओम को हम बोलते है universe का ही sound है तो ओम mantra इतना powerful है यह एक शब्द का है इतना powerful है कि आपको depression है आपको anxiety है आप बहुत stressed आपका day बीता है आप अपने रूम में जाए या आप खुले में बालकनी में जाए कहीं भी ज शान्त हो जाएगा depression है anxiety है stress है खतम वहीं खतम हो जाएगा ऐसे मैं आपको एक लक्षमी जी के लिए मंत्र बताती हूं जो यह तो बहुत जरूरी है बताओ बिल्कुल एक शब्द का है श्रीम मंत्र श्रीम तो जो अभी कॉन वोलक्सा बहुत चल रहा था तो बेटर है हमार हमारे अपने वैदिक मंत्राज हैं तो वो उसको आप चांट करिए लेकिन आप कहीं भी बैटके मंत्रा चांट नहीं कर सकते हैं आपको एक time decide करना पड़ेगा एक बेड़ पे बैटके नहीं करना है क्योंकि आप मंत्र से क्या कर रहे हैं अपने ईश्वर को बुला ही तो र कर सकते हैं तो यह श्री मंत्र है कितनी बार चांट करना कुछ पर्टिकुलर इसके number of times 108 बार बहुत अच्छे आप चांट करें अगर नहीं कर सकते तो मत करिए क्योंकि उससे कम मतलब नहीं है 2111 में कोई मतलब नहीं है आपको वो चाहिए तो आपको उसके लिए महनत करनी है 계속 करें इसके साथ में लोग क्या करते हैं कि सफ इसी पर ौजाते है कि मेरे पास इसे भी क्लाइंट आते है जो मचा म देखें बचपन से हम लोगों को सिखाया जाता है गायत्री मन्त्र हर बच्चे को आता है क्यों आता है गायत्री मन्त्र की एक सेकंड में एक लाग 10 000 साॉड़ वेफ जाती है इतना पावर्फुल मन्त्र और गायत्री मंत्र की चान्टिंग से उच्टूड़न के लिए थे बहोत अच्छा आप और मैं four number से rule होते हैं, तो हर किसी को बस अपने jis number से वो rule हो रहे है उसकी remedies generally कर लेनी चाहिए या कुंडलीगे particular हिसाब से जिस टाइम problem आ रही है उस time क्या गहै। कैसे करना चाहि電? मैं एक बादा हूं आपको अगर आप मैं मैं बहुत ज्यादा फोकस्ट हूँ कर्मों पे आपका कार्मिक बैलेंस अगर आपके वो ठीक हैं तो आपकी कुंडली में कोई भी दशा हो आपको एफेक्ट नहीं करेगी पर अगर कर रही है तो फिर आपको वो दशा की रेमेडी करनी पड़ेगी ऐसा नहीं है कि मलब ज आपको आठ महीने पड़ना है तो दब दक आपको पढ़ते रहना है एफेक्टिव वो तब होगा लेकिन आप उसको आगे कंटीनिव करते रहें तो जो अभी आपने प्रॉब्लम फेस कर ली जिसके लिए ये रेमेडी करा रहें वो प्रॉब्लम आगे रिपीट नहीं होग कि मैं रेमेडी आपको बताती हूं हर नंबर की पहले तो मैं आपके तुरू ये जरूर बताऊंगी कि आप जितने भी लोग सुन रहे हैं कोई भी नंबर नेगेटिव नहीं होता सारे नंबर पॉजिटिव है सारे इंपोर्टेंट है अपने आप में आपका नंबर आपके दीम सूर्या ये नमहा ग्यारा बार इसका जाप करिएगा तामबे के लोटे में जल लेना है थोड़े चावल के दाने डालना है थोड़ा सा लाल कुम-कुम लाल फूल डालके जल चड़ाईए सुबे छे से आठ के बीच में ये करिए ये रोज कर सकते हैं कैसे भी कोई भी दिक्कत नहीं है तो भी कर सकते हैं कि 21 दिन ये करिए जिसनको confidence की कमी है जिनको ऐसे लोग होते हैं जिने मान सम्मान नहीं मिल रहा होतना जितना वो deserve करते हैं ये करिए 21 दिन में result मिलेगा इसका 21 दिन में ये मैंने खुड try किया है और मैंने सारे mantra सारे जित्ते भी remedies में बत और दो नंबर के लिए मून से रिलेट करते हैं मून हीलर का नंबर होता है Sun को हम father बोलते है मून को हम मदर का दर्जा देते तो मा वैसी शीतल होती ना प्यारी सी होती है आप चोट लग गई मा ने दुलार दे अच्छा बेटा कोई नहीं पापा तो आपको स्रिक करें तो क्या हो गया दोड़ों के तो लगेगी मून के लिए अच्छा है कि निद्रायोग करें आप या फिर आप चंद्रसाधना करें निद्रायोग यूट्यूब पर वीडियोज है उसके आपको सुनना है और वो सुनते सुनना है इससे बहुत अच्छा है चंद्रसाधना शाम के वक्स मून लाइट में 15 मिनिट आपको ब आपका मून की रेमेडी और जिस दिन अमावस्या है या मून डिकलाइन हो रहा है उस तब तब भी तक अमावस्में निकर ना अमावस्में मत करिये मून वालों के साथ में यह होगा कि मून जितने वह 15 दिन का साइकल होता है ना उनमें तो बेटर है आप गरीब बच्चों को पढ़ाईए और ऐसे बहुत बच्चे हैं जिनके पास में वह सोर्स नहीं है लेकिन पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ाईए इसके आपको बहुत अच्छे रिजर्ट मिलेंगे गुरू का नंबर है गुरू तो वैसे ही ग्यान देते नहीं ग्यान देने से घ्यान बढदा है चाहरा के लिए मरमिडी बता हूँ चान्दी गलास ली है और उससे पानी पी जितनी बार भी आपको पशे बार बेस्ट रूहर के लिए मेंफे आपको पता होगी तो उसके गैज्ट dispbor होगे अच्छा इसके साथ में जरूरी नहीं है जिसके confidence में कमी हो मान सम्मान में कमी आ रही है वो सूरज वाली remedy भी कर सकता है numerologically astrologically अगर मैं कुंडली देख रही हो और अगर उनका सूर्य नीच का है तो मैं बोलूगी कि नहीं करना आपको सूर्य की अच्छा उच्छा होगा तो ही आप सूर्य के करेंगे तो five number है mercury का बुध्द का number है आप dio करिये बच्चों को और पढ़ाया अगेन वानी का नंबर है आप बोल मितला स्टोरी टेलिंग कर सकते हैं गरीब बच्चों को यह सब कुछ आपको गरीब बच्चों को करने हैं चोटे बच्चों को कहीं कहीं उस वाले सर की तरह अच्छे बच्चों को जाने हैं तो यह मरकरी के लिए बहुत अच्छा है आप स्टेशनरी दान करें कोई भी आप हरी वस्तु जैसे मूंग हो गया ये भी आप दान कर सकते हैं, छे number से नमबर वीनस का नमबर है, वीनस के लिए होता है दूद दान करते हैं, और इत्र दान करते हैं, इत्र, उसमें पर्फ्यूम नहीं लेना है, क्योंकि पर्फ्यूम में अलकॉहल होता है, तो परफ्यूम नहीं, इत्र दान करिया है, शुक्र के लिए, 7th, 7th number ruled by Ketu, Ketu के लिए आप क्या दान कर सकते हैं, काले तिल दान कर सकते हैं, बहुत अच्छा होता है, काले तिल को लेता भी है, हां लेते हैं, तिल mostly लेते हैं, काली उड़त दान कर दीजे, काली उड़त दान कर सकते हैं, ब्लैक कलर होता है, ब्लैक कलर का आपको दान, काले कपड़े दान कर सकते हैं, ओके, आठ नमबर, आठ नमबर के लिए आप करिये चाया दान, चाया, ये कैसे होता है, किसी को शेल्टर से हैं, नहीं, डेना है कि आपको एक दिया लेना है उसमें सरसो का तेल लेना है और उसमें अपने खुद को देखना एपना फेस देखना है और वह आपको शनी बचड़ाना है अब यहां फिर आपके करम आगए लोगिकली आप अपने फेस को देकर मैं ये बोलती ह którym देख पाना कि आप अप तो अब आप शनी देव पर दान कर एकल की शनी देव कर्म के साथ बिल्कूल जोहल नहीं करने देते हैं तो आपको देखना जरूरी है ओ और नौ नॉमबर के लिए कोई भी लाल वस्तू आप दान कर सकते लाल वस्तू पर नॉनुबर राल कपड़े होते हैं लाल थे कर दोनेट कर सकते हैं विलकुल सब्सक्राइब बच्छों को लाल टॉइज बैलन्स हो जाएगा किसी को भी आप जो देने के लिए तयार जो लेने के लिए तयार हूं वैसे किसी को भी जाकर दे रहे हो नहीं जो नीडी है उनने आप कर मापके तब ही कटते जाएंगे कि एक कॉंसर्ट है कि हम इस ऊर्थ में सब कुछ लेने तो नहीं हम देने भी आए हमारा भी कर्म बनता है कि हम ज vy ले तो हमने लिया हमने इश्वर से मांगे यह भी दे भी दे पैसा दिए गड़ी आप करो कि आपके नीचे भी तो कुछ जरूरत होगी आप उनके लिए करिए वैसे देते हैं तो मिलता जादा है बहुत मिलता है यह बात मन में श्रद्धा हो आपके और आपके निया तुम्हें खोट ना हो जैसे में रहा है कि मंदे का में यारा में दूआना मुझे मिल जाए तो यह चीज तो बहुत कर्मा के सादूों को बिलाया कि अब मैं इनका भोजन कराऊंगा इसका जो अध्यान बनाया उसका घाटन करना है अब भोजन कराया भोजन कराते साथ ही सौ के सौ सादू उनकी डेथ हो गई सौ के सौ सादू एक साद चले गए अब उपर गए उपर खलबली मची अब चित्रगुप पूछ रहे हैं कि महराज क्या करें इनका किसका कर्म तो ने चित्रगुप ने बोला यामराज से कि महराज यह तो राजा का कर्म तो यामराज बोले कि राजा का कैसे कर्म उसके दि कर्म वह खाणा बनाते वक्त राम नाम का जब कर रहा था तो उसके नियत में भी कोई खोट नहीं थी तो किसका कर्म तो यह मुझ Church बोले कि जब यह खाणा पंड रहा था उपन स्पेश में बन रहा था तो उपर एक गिध और जा रहे थे उपर से, गिद साप को पकड़ के लेके जा रहा था, उनकी लड़ाई चल रही थी, तो वो साप का जहर गिरा खाने में, तो चित्रगुप बोले कि अच्छा, अब मैं समझ गया, यह साप का कर्म है, अब या मुराज बोले कि कैसे हुआ साप का कर्म, साप तो उसके जान बचाने में उसका जो गिरा, रक्त गिरा जोसमें से पॉजन आया, वो उसकी तो गलती नहीं है, तो बोले अच्छा तो फिर वो गिद का कर्म, ने गिद तो अपने बच्चों की ले खाना लेके जा रहा था, उसके वो वेट कर रहे थे, अब चित्रगु पागल हो कि ये तो समाजी नहीं आ रहा है इनका दंड किसे दे सौ के सौ है यहां पर उन्हें भी समझनी आ रहा सौ सादू कि हमने ऐसा क्या क्या है हम तो सादू है हम क्यों है यहां पर तो हम राज बुले अच्छा सबर करो इसका जवाब मिलेगा जल्दी कई साल बीद गए वह जकडियां काट रहे थी उस आदमी ने बुढ़ी अरत से पूछा कि यहां पर एक महराज रहते हैं राजा रहते हैं कहां रहते हैं तुरंत वह बुड़ी अरत ने जवाब दिया च्छा वह राजा जिसमें सौ सादू को मार दिया था तुरंत यहम राज ने बोला चित्रग लेकिन आपने क्या बोला आपने उनके करेक्टर पे अननोई इंगली आपको पता ही नहीं है कि उनके साथ हुआ क्या कैसे हुआ आपने दाग लगाया तो कर्म ऐसे खराब होता है आपके इंटेंशन्स आपके कर्म है तो किसी के लिए ना जानते वे सोच लेना भी गलत है तो इंटेंशन से बॉटम वो है कि अगर ये सही रखोगे तो सब सही है सब सही है ये गलत होगे यही से गलत जा रहे हो तो मैं इस कहां दो हो वाई यार ये तो बहुत अच्छी सीखती मैं आपने मज़ा आगया आप से बात करके और मैं जनता से दरख्वास्त करूँगा अगर आपको इस पॉड़कास्ट में मज़ा आया तो प्लीज को शेर कर दीजिए कृपया इसे अपने तक ना रखें और मैं को अगर आप रीच आउट करना चाहते हो तो मैं से जुड़ी सारी डीटेल्स डिस्क्रिप्शन में है इनका इंस्ट्राग्राम का लिंक इनके यूट्यूब का लिंक आप जाकर इनको फॉलो कर सकते हैं और बस हम मिलेंगे आप से ऐसे ही एक मज़दार पॉड़कास्ट में और देन बाउ बाइ भाई टेकर अपना ध्यान रखिये अच्छे नियत और अच्छे करम करते रहे हैं बाई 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 जैशरी राओ